पंचायत टास्क के दौरान हुआ Pratik Sehajpal और Ridhima Pandit में झगड़ा। क्या है पूरी अपडेट, चलिए हम आपको बताते हैं। दोस्तों, Bigg Boss OTT में शुरू से ही Ridhima Pandit और Pratik Sehajpal के बीच झगड़ा देखने को मिल रहा है और ये झगड़ा पंचायत टास्क में भी देखने को मिला। दरअसल हम आपको बता दें कि Bigg Boss OTT में पंचायत नॉमिनेशन टास्क शुरू हो चुका है, जहां पर घर वाले एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। दरअसल इस टास्क में हमारे सरपंच बने हैं bossman boss lady Shamita Shetty और राकेश बापट। और वहीं हम आपको बता दें कि यहाँ पर जो है घर वालों को टॉपिक मिला है कामचोर पर, यानी कि वो कामचोर पर एक दूसरे कंटेस्टेंट्स पर इल्ज़ाम लगाएंगे कि कौन घर में ज़्यादा काम करता है और कौन कामचोर है। जहां पर Shamita Shetty और राकेश बापट ने Pratik Sehajpal से कहा कि वो Ridhima Pandit और करण नाथ में बताए कि कौन ज़्यादा कामचोर है। जहां पर Pratik Sehajpal जो है वो इस पंचायत टास्क के दौरान रिधिमा को कामचोर बताते हैं और कहते हैं कि करण नाथ जो है वो रिधिमा के कंपैरिजन में ज़्यादा काम करते हैं, जबकि रिधिमा जो है वो हर वक्त बस गुस्सा ही करती रहती है। जहां पर ये सुन भड़क जाती है Ridhima Pandit और अपनी सफाई देने लगती है प्रतीक के सामने। वहीं प्रतीक जो है रिधिमा को चुप कराने की कोशिश करते हैं, लेकिन रिधिमा जो है वो खुद में ही बड़बड़ किए जाती है। वेल, आप इस टास्क को लेकर क्या कहना चाहते हैं? रिधिमा और प्रतीक, क्या आप भी प्रतीक की बात से सहमत है? क्या आपको भी लगता है कि रिधिमा और करण में रिधिमा ज़्यादा कामचोर हैं और ज़्यादा भड़कती हैं? वेल, Bigg Boss OTT से जुड़ी तमाम लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।